तो आप लोग देख रहे हैं कि हम लोग काफी सारी देख रहे हैं कि हम लोग किस तरह से डिफरेंट चीजें जो है वो ग्राफिक डिजाइन के अंदर बना सकते हैं और इसके लिए हम लोग डिफरेंट सौफरे का इस्तमाल भी कर रहे हैं अच्छा अब यहां पे मैं आप लोगों को इस लेसन में थोड़ा सा वापिस पीछे की तरफ लेके जाना चाहता हूँ और आप लोगों को याद होगा कि इलिस्ट्रेटर के अंदर हम लोगों ने एक फीचर जो है उसको काफी डिटेल में डिसकस किया था image trace के नाम से हमने देखा था कि image trace जो है वो इलिस्ट्रेटर में एक बहुत ही फायदामन फीचर है जिसके मदद से हम लोग बड़ी असानी के साथ किसी भी image को किसी भी illustration को किसी भी icon को हम क्या कर सकते हैं कि हम उसको vectorize कर सकते हैं इसके अलावा हम लोगों ने image trace की मदश से images को vector textures के अंदर convert करना भी ये भी सीखा था अचा इस lesson में मैं आप लोगों को थोड़ा सा उसका overview देना चाहता हूँ और इसके अलावा कुछ options by default मौजूद होती है image trace के अंदर जो के हमने पहले नहीं देखी थी वो अब हम इस lesson के अंदर देखेंगे और ये कुछ ऐसी quick options हैं जिनकी मदब से हम लोग बहुत quickly by default options को use करते हुए किसी भी illustration को या किसी भी चीज़ को वेक्टराइज कर सकते हैं ये एक illustration आप देख सकते हैं इस illustration को हम लोग illustrator में लेके जाते हैं और इसको हम वेक्टराइज करते हैं इसके लावा ये एक आप लोग देख सकते हैं और visual है ये कुछ visuals मैंने जो है वो आप लोगों के लिए निकाल के रखे में तो चलेंज चलते हैं और image trace के मदद से सीखते हैं कि हम लोग by default options को use करके किस तरह बहुत असानी के साथ images को और different चीज़ों को artworks को vectorize कर सकते हैं अपने लिए ताके हम उनको असानी से design में use कर सकें अचा जी ये मैंने यहाँ पर illustrator की एक file जो है वो open कर रखी है print में से और यहाँ पर मैंने ये कुछ visuals जो हैं ये निकाल के रखे में जैसे कि ये एक दो visuals मैंने भी आपको दिखाए भी तो इनको मैं drag and drop करता हूं जी illustrator के अंदर जिसने से ये एक मेरे पास बहुत खुबसूरा सा जो है वो illustration वाला image है ये एक landscape है बहुत खुबसूरत और ये इस वक्त मेरे पास available है किसमे image के form के अंदर तो इसको मैं सबसे पहले आप लोगों को याद होगा हम image को लाके यहां पे उसको embed करते होते हैं ताकि वो linked up हो जाए अब हम जो है वो यहां पे मैंने image trace की option पहले से खूल रखी है जो के हम जनाबी अली window में जाके जो है वो ले ले लेते हैं यहां पे भी हमारे पास image trace पहले जो है वो नहीं देखी थी और हमने जो है वो इसको मजीद दूसरे अंगल से image trace की options को जो है वो हमने discuss किया था तो यह जो by default options है यह भी कभी कभी हमारे काम आजाती है जब हम कास तोर पे quickly किसी भी हमारे पास time काम है हमने को layout finalize करनी है और क्या है जी कि हमारे पास इतन करते हैं बहुत quickly हम अपने वेक्टराइज करके वेक्टर फॉर्म में उनको अपने designs के अंदर अपने layout में use कर सकते हैं तो चले जी इनको हम थोड़ा सा overview करते हैं अब यही options यहां पे हमारे पास जब हम image trace के यह पूरा panel open करते हैं जिसमें यह advanced options हैं और यह कुछ उपर हमार पे high fidelity को मैं apply करके देखूंगा तो यहां पे यह मुझे क्योंकि मैंने preview on किया वा है तो यह मुझे यहां पे मेरी जो है वो result देदेगा अब यह आप देख सकते हैं कि यह इसने जो है वो image को vector की form में convert कर दी है लेकिन detail हमें काफी ज्यादा यहां पे जो है वो available है अच्छा दिखाया था उसमें आप लोगों ने देखा काफी ज्यादा details आ रहे थे और चोटे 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 patches थे यह जो low fidelity photo की option है यह भी काम वही करती है जो high fidelity की option कर रही होती है लेकिन फर्क सिर्फ यह होता है कि यह हमें बड़े patches के अंदर और थोड़ी सी कम detail के साथ comparatively larger patches जो है यहां पर हमें जिससे आप यह देख सकते हैं कि यहां पर यह कुछ बड़े-बड़े patches बन गए हैं लेयर सी बन गई हैं इनको अगर मैं इस image को expand करने के बाद अगर इस image को मैं control shift G की मतलब से ungroup करके आपको दिखाऊंगा तो यहां पर आपको पता चल जाएगा कि यहां पर यह जो हैं यह सारे different portions बन चुके हैं different जो है वो parts बन चुके हैं तो यह बड़े parts में हमें produce करके देता है हमारा जो जो भी हमारा visual होता है अगर इसको मैं expand कर दूँ तो यह देखें यह हमारे parts जो हैं यह clear हो गए हैं अब इसको अगर मैं ungroup करूं control shift G की मतलब से और यहां पर आके यह देखें मैं अलदा-अलदा करना शुरू करूं तो यह देखें यह patches बन चुके हैं हमारा visual जो है वो patches की सूरत में यहां पर आ चुका हुआ है और आप देख सकते हैं कि यह patches यहां पर available हैं तो यह हमारा जो option है low fidelity की वो मैंने भी आप लोगों को apply करके दिखाई लिए मैं क्या करता हूँ कि मैं यहां से एक और विजुल जो है यह मैंने एक यहां पर रखावा है जनाबिया ली एक और कार्टूनिक इमिज मैंने रखावाई यह कार्टून बनावाई और मेरे पास ही इस वक पहला जो है यह जे पैक के अंदर available है अच्छा आप यहां प के अंदर इसको जो है वो मोनोटोन के अंदर उसको जो है वो वेटराइस कर दिया इसी तरह से कर मैं इसके उपर 6 कलर की आपशन अप्लाइ करूं तो आप देख सकते हैं कि अब आपको comparatively 3 कलर के निसबत ज्यादा कलर रिंज जो है वो मिल रही है यहां पर इसी तरह से हमार पास यहां पर आ गई है अगर इसको मैं एक्सपैंड करूं तो यह देखें यह हमारे पास बन चुके हैं और अगर मैं इसको अंगरूप करता हूं कंट्रोल शिफ्ट जी की मदद से और अब अगर आके मैं इनको जो है वो सेलेक्शन या डिरेक्ट सेलेक्शन टूल की मदद स अगर मैं अलग अलग करके आपको दिखाओं तो यह देखें यह पूरा विज्वल हमारा इस तरह से वेक्टर पास के अंदर डिवाइड हो चुका है जो के पहले हमारा क्या थी हमारे पास एक जे पैग तो यह कुछ आप्शन जो हैं यह मैंने आपको बताई अचा अब एक और मैं यहां पे यह मेरे पास एक घड़ी का छोटा सा एक यह पड़ावाजी विज्वल इसको मैं बैट करके थोड़ा सा इसको अपने अपने कैन्वस के अंदर लेके आरों आर्ट बोर्ड में अचा अब यह आप देख सकते हैं यह फ्लैट इमेज है ठीक है है यह भी हमा से जूम करके दिखाऊं तो यह देखें यह पहले हमारे पास अवेलिबल था कुछ इस तरह से आप बलर्नेस जो है वो इसके अंदर देख सकते हैं अगर मैं इसके उपर ब्लैक और लोगो अप्लाय करूं तो यह देखें बड़ा क्लेर है बड़ा एजली विजबल है कि यह हमारे पास जो है वो वेक्टराइज हो चुका है ठीक है जी अब अगेन अगर हम इसको एक्सपैंड कर दें और उसके बाद किंट्रोल शिफ्ट जी कर दें तो हम देख सकते हैं कि यह हमारे पास डिफरेंट पॉर्शन्स के अंदर जो है यह हमारे पास एक पूरा हमारी यह पीएजी थी हमारे पास ढिफरेंट पॉर्शन्स की चेकल जो है यह एक्तिार कर चुकी है यह अब तीन प्यॉर्शन्स में यह डिवाइड होगी है तो इस तरह से हम बलक और यह लोगों की मदध感 है उसको हम इस वाली आप्शन की मदध感 से चेक कर सकते हैं और देख सकते अच्छा जी यहां पे हमारे पास एक यह गिटार का इमेज पड़ाओा है इसको भी मैं ज़रा यहां पे लेकर आता हूं और इसको मैं इंबैड करता हूं इंबैड करने के बाद मैं जूम इन कर लेता हूं अब यहां पे यह मैंने आपको कुछ आप्शन्स दिखाएं थी इन ही मैं से मैं इसके उपर और एक्जामपल लो फिडिलिटी फोटो जो है यह मैं अपलाए करके देखता हूं यह देखें यह बड़ा खुबसूरा सा मेरे पास वेक्टराइज आ गया है अच्छे यहां पे एक और चीज मैं आपको बताता है चलो यह विउ के अंदर अगर हम देखें नीचे तो यहां पर ट्रेसिंग रिजल्ट है अब यह देखें ट्रेसिंग रिजल्ट इसवक्त मेरे सामने वो मेरा ट्रेस डिजल्ट आरह है जो कि इस वक्त मैंने trace कर लिया हुआ है इसके बाद नीचे एक और option है tracing result with outlines अब ये outlines भी दिखा रहा है tracing के साथ सथ की जो path बने हैं जो image trace की feature ने path create की है इस image में से वो path भी आपको नज़र आने शुरू हो गए है उसकी outline आपको नज़र आनी शुरू हो गई है अगर आप खाली उन path की outline देखना चाहें तो इस तरह से आपको वो यहां पे तीसरी option में outline में वो चीज़ें जाए है वो पूरी एक outline में path नज़र आ जाएंगे इसी तरह से outlines with source image यानि source image वो image है जिससे हमने image trace की मदद से उसको trace किया या vectorize किया तो वो भी हमें देखने को मिल जाएगा और इस तरह से सबसे नीचे option है जी source image की तो यह हमारे पास different options मौजूद है जिनकी मदद से हम देख सकते हैं इसके बाद हमारे पास नीचे यह कुछ advanced options भी हैं जिससे हम path बढ़ा सकते हैं तो यह कुछ इसके लवा हम corners पास के उनको हम कम ज्यादा कर सकते हैं noise इसमें add या reduce कर सकते हैं तो यह देखें अगर आप ज्यादा noise इसमें add कर देंगे तो यह कुछ इस तरह का noisy सा vector जब आपको मिलेगा जबकि अगर मैं noise को reduce करता हूँ कम रखता हूँ तो यह देखें हमारी जो detail है हमारे vector की वो अपनी जगा पे काईम है इसको हम अगर expand करें और control shift B करें तो यह देखें यह हमारे पास अलग-अलग path की मदद में हमारा जो एक visual है यह available है तो this is all about जो कुछ overview में आपको देना चाहरा था image trace के हवाले से कुछ options जो by default मौजूद थी यह भी हम लोगों ने देखनी है और यह आप लोगों के लिए उस वकाम आएंगी जब आपको बहुत quickly कोई चीज vectorize करके अपनी किसी भी design या layout के अंदर इस्तमाल करनी होगी जी तो हम लोगों ने image trace को मजीद explore कर लिया और हमने देखा किसना quickly हम लोग trace कर सकते हैं, way trace कर सकते हैं किसी भी image को चाहे वो jpeg form में हो या png form में हो और उसको हम इस्तमाल के काबल बना सकते हैं अपने विजूल में ताके हमारे विजूल में यूज होने के बाद वो हमारे जो हमारा जो layout है हमारी या हमारा जो design है उसकी जो face value है उसको कम ना करें बलके उसका एक मुनासिब हिस्सा जाए वो बन जाए, तो यह हम लोगों ने देखा अब next lesson में हम लोग इंशाला ताला कोई और नई चीज जो है वो create करनी सीखेंगे और उसके हवाले से हम discussion करेंगे graphic design को लेके